कड़ी पुलिस भले ही अविद गतिवीधियो सहित बदमाशों पर सिकंजा कस्नी का दावा करती हो लेकिन जिले में बदमाश एक के बाद एक चोरी की घटनाओं को अंजाम दे कर पुलिस को चुनोती दे रहे हैं ताजा मामला लखा खेरा ग्राम का है जहाँ पर बदमाशों ने जलपुर में पदस्ते पुलिस कर्मी के घर धवा बोलकर करीब पूरे तीन लाक रुपए का माल लेकर फरार हो गए फिलहाल बड़वारा पुलिस ने मामला दर्स कर आरोबियो के तलाश शुरू करती है कैसे चोरी हो गई कैसे पता चला आपको और कितना सामान यहां से चोरी हुआ है मैं रहता हूँ जबलपुर में मेरा यह घर हुए लावारी है यहां पर चौकी दाल लगा के रगा हूँ एक पंडित पुजारी है मेरा भाई मुझे फोना कर बताया कैए वोले राजू यहां पार गेट खु़िवा तेरा तला तूटा हुआ है तो अंदर जाके वोल अंदर जाके देखा द मैं यहां साथ पूरा अरणिय का पंज यह में पूरा सब टूटा पड़ा हुए है फिर में वाँ छला जबल पुर से जटसाप से बता गए कि सवस्य बात हो गई है तुम्हें जब यह आएकि देखा धाना गया ठाने बता आ साने वाले आए कम और अभी में सुवह फिर गया तो इसके फाईया करवाया आवेदन दिया उसके बाद पुलिस बोली कि मैं भी आ रहा हूं सम्थिंग मेरा जूलरी का समान गया हुआ है धाइसे पोने तीन लाग के बीच का कि एक हार रहा और एक जोड़ी कंगन रहे एक अंग उठी रही सोनी की और कंधन रहा है और कि आप तसमान हम रगया है यह कहाँ पेस्थित है आपका मकान यह मेरा मकान है लखा-खेरा बस इस्टेंड पे आप कहां पे पोस्टेड हैं वह जबलपूर, हाई यौड़, हाई कोड में च्व जश्टिस महोजय के सेवा में हूं क्या नाम था आपका मैह राजिष मह को भीय खबर में प्रदेश के लिए कटनी से असलम खान की रिपोर्ट